इन सर्दियों में बनाएंगे पारंपरिक स्वाद और सेहत से भरपूर Gond ke laddu, जिसे बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी खा सकते हैं। बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम बन के तैयार होने वाले, मुंह में घुल जाने वाली ये लड्डू आपको दिन भर की फुर्ती देगी और साथ ही सर्दियों में होने वाले कोल्ड कफ से भी निजात। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए 1 कप Makhana, आधा कप मैंने बादाम, आधा कप काजू, आधी कप मैंने गोंद लिए जो वेट में 100 ग्राम है, और इसमें मैंने सूखा नारियल लिया है आधा, जिसको ग्रेट करेंगे तो 1 कप होगा। और मैंने 1/4 कप, अ, पिस्ता लिया है और 8 इलायची के दाने लिए हैं। कढ़ाई गरम करेंगे, इसमें 2 चम्मच मैंने घी डाली है और सबसे पहले मैंने काजू और बादाम को डाल के इसे लो फ्लेम पे हम भून लेंगे और इसे चलाते हुए भून लेंगे जब तक 50% ये भुन जाए। उसके बाद मैं इसमें पिस्ता डालूंगी। पिस्ता मैं बाद में ऐड करूंगी क्योंकि वो उसको ज़्यादा नहीं भुनना है हमें। तो इस तरह से सारे Dry Fruits को हम भून के निकाल लेंगे। ध्यान में देना है कि जब भी हम Dry Fruits भुनेंगे लो फ्लेम में ही भुनेंगे। अब जो बचे हुए घी है उसी में 1 कप जो हमने Makhana लिया था डाल देंगे और भून लेंगे। आप देखोगे Makhana पूरा घी सोख चुका है और इसे भी लो फ्लेम में हम 3 से 4 मिनट तक भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक कि, अ, बिल्कुल क्रिस्पी ना हो जाए और हाथों से बिल्कुल अच्छे से टूट ना जाए। देखिए म-, मखाने भी भून चुके हैं, इसे भी निकाल लेंगे। अब कढ़ाई को टिश्यू पेपर की हेल्प से अच्छे से साफ कर लेंगे और इसमें मैं हाफ टेबल स्पून घी डाल रही हूँ और नारियल जो हमने ग्रेट किया है, आ, 1 कप हुआ है, उसे भी डाल के हम लो फ्लेम में इसे थोड़ा सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। इसे भी एक प्लेट में निकाल के फिर से कढ़ाई को टिश्यू पेपर या कोई भी साफ कपड़े की हेल्प से साफ कर लेंगे। और इसमें मैं अब डाल रही हूँ 5 बड़े टेबल स्पून घी और ये घी को अच्छे से गर्म करेंगे। फ्राई करने के कुछ ट्रिक हैं। आप जब भी घी गर्म करो उसे धुआं उठने ना दो, बस इतना गर्म होना चाहिए कि एक गोंद डाले तो वो पॉपकॉर्न की तरह ऊपर आ जाए। उसके बाद हमें समझ जाना चाहिए हमारा घी जो है वो गर्म है गोंद फ्राई करने के लिए। अब इसमें मैं बैचेस में इसे फ्राई करूंगी, एक साथ सारा गोंद नहीं डालना है, बस हमारा जितना फ्राई हो जाए। मैं, मैंने कम से कम हाफ कप गोंद को, आ, 5 से 6 बैचेस में फ्राई कर रही हूँ। ध्यान में यहाँ ये देना है कि आप जब भी इसे फ्राई करोगे लो टू मीडियम हीट में ही करोगे। एक बार घी गर्म हो जाए और आप इसे, अ, जब फ्राई करने लगोगे तो मीडियम, अ, लो फ्लेम पे भी आप इसे अच्छे से फ्राई कर लोगे, लेकिन शुरुआत में आपको ठंडे घी में नहीं डालना है, नहीं तो ये फूलेंगी नहीं और हमारा गोंद अच्छे से फ्राई नहीं होगा, जिससे ये, अ, अंदर से कच्चा रह जाएगा और वो आपके दांतों में आके चिपकेगा।
तो इस तरह से हमें सारे गोंद को फ्राई करके निकाल लेना है। अगर आप गोंद को हाई फ्लेम में भी करोगे तब भी ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। तो आप आपको शुरुआत में मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना है, बाद में आप लो फ्लेम में इसे धीरे-धीरे आप बैचेस में निकाल के फ्राई करके निकाल सकते हो। इस तरह से देख सकते हैं हमने सारे गोंद को लगभग फ्राई कर लिया है। फिर से हमने कढ़ाई को टिश्यू के हेल्प से साफ कर ली है। अभी इसमें मैंने लिया है आधा कप घी और 2 कप मैं इसमें आटा डालूंगी। मैं घी 2 बैचेस में यूज करने वाली हूँ। घी में आटा डाल के हम इसे लो फ्लेम पे भुनेंगे जब तक कि ये अच्छे से सुनहरा ना हो जाए। इस तरह से अभी आपको क्या है कि पेशेंस रख के एक आटे को भुनना है। आप चाहो तो इसके जगह पे बेसन भी डाल सकते हो या आधा बेसन आधा आटा भी डाल सकते हो या आप पूरी तरह से आटा डाल सकते हो, चॉइस आपकी है। इस तरह से भुनते हुए मुझे 70% मेरा लगभग 50 टू 70% ये भुन चुका है। अभी इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ कप का हाफ मीन्स 1/4 कप और घी डालूंगी और फिर से भुनना स्टार्ट करूंगी और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे पेशेंस के साथ भुनेंगे। और इस तरह से भुनते हुए आपको खुद ही पता चल जाएगा, पूरे घर में आटे की खुशबू पूरी फैल जाएगी, तो समझ जाइए आपका ये बेस आटा सॉरी आटा भुन के तैयार है और ये लड्डू बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। गैस बंद करेंगे और थोड़ी देर तक बीच-बीच में चलाते रहेंगे और इस तरह से जब तक ये ठंडा हो रहा है बाकी चीज़ें हम देख लेते हैं। गोंद बहुत अच्छे से फ्राई हुई है, देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी हो चुकी है। मखाने भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब Dry Fruits को जार में डालेंगे। पहले मैं बादाम, पिस्ता, काजू को डाल रही हूँ और इसे मैं दरदरा ग्राइंड कर लूँगी। अब इसी जार में मखाने भी डालेंगे और उसे भी दरदरा हम ग्राइंड कर लेंगे। और बाकी के जो हमने गोंद जो फ्राई करके रखे हैं उन्हें भी जार में डालेंगे और उसे भी हम ऐसे ही दर, उससे थोड़ा ज़्यादा दरदरा करके निकाल लेंगे और इन्हें भी हम डाल देंगे। अब साथ में हमने नारियल को जो भुना है वो भी डाल देंगे और आटा भी लगभग हमारा ठंडा हो चुका है, जैसे कि हाथ लगा सके। तो इस तरह से उसे भी हम भुने हुए आटे को एक बड़े बर्तन में शिफ्ट करेंगे। अब साथ ही 1 बड़े कप से मैंने 1 कप पूरा भर के ऊपर से तक भर के Sugar लिया है और इसे ग्राइंड कर लेंगे और हम इस तरह से पाउडर Sugar बना लेंगे। आप देख सकते हो बिल्कुल मैंने इसे ग्राइंड करके बारीक कर लिया है। अभी देख सकते हैं बिल्कुल हाथ लगा सके इतना ठंडा हो चुका है। अब इस स्टेज पे ही हम Sugar पाउडर इसमें ऐड करेंगे और इस तरह से डाल के डाल देंगे इसे। ध्यान में यहाँ पर एक चीज़ और भी आपको रखना है, आपके लिए एक ये ट्रिक है कि जब भी आप Sugar पाउडर यूज करो ये बिल्कुल मतलब कि गुनगुना पानी कैसे बोलते हैं हम लोग, वैसे ही गुनगुना होना चाहिए जिससे कि हम हाथ लगा सके, इतना ही गर्म होना चाहिए आटा और Dry Fruits हमारे, जिससे कि शुगर हमारा यह इस जगह पे मेल्ट ना हो और अच्छे से हम हाथों के हेल्प से इसे मिक्स कर सकें। अब देख सकते हैं हमारा इस तरह से मिक्स हो चुका है। अगर आपका इस तरह मिक्स करने के बाद लड्डू ना बने तो आप इस स्टेज पे एक चम्मच और घी ऐड कर सकते हो। हमने इलायची की जो कूट के रखा था आठ इलायची, उसे ऐड कर देंगे और साथ में यहाँ एक सीक्रेट Ingredients हम मिक्स करेंगे सौंठ का पाउडर। दो चम्मच बड़े चम्मच से टेबल स्पून मैंने सौंठ का पाउडर लिया है, अब इसे भी ऐड करेंगे। ये सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है, इससे टेस्ट भी Gond ke laddu में बहुत अच्छा आता है और हमें सर्दी जुकाम होने से भी ये बचाता है। तो सर्दियों में इसे सौंठ को खाना चाहिए और हमारे डाइट में भी यूज करना चाहिए। इन सबको अच्छे से करेंगे मिक्स और देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से लड्डू बन के तैयार हो रही है। आपके अगर लड्डू नहीं बन रहे हैं तो आप इस स्टेज पे एक चम्मच या दो चम्मच घी और ऐड कर सकते हो और इस तरह से लड्डू सारे हम इस तरह से बांध लेंगे। पोस्ट डिलीवरी के बाद भी Gond ke laddu खाए जाते हैं और ये बहुत ही ताकत देने वाली लड्डू होती है। आपको पता ही है कि पोस्ट डिलीवरी के बाद लेडीज़ को कितने सारे वीकनेस होते हैं, तो ये लड्डू खा के वो एनर्जेटिक रह सकते हैं। तो आपको पता ही है कि इन लड्डुओं में कितनी ताकत होती है, कितने हेल्दी लड्डू हैं ये। तो आप भी बनाएं, खाएं और खिलाएं अपने घर में बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी को दे। ये इसमें कैल्शियम की मात्रा भी भरपूर होती है, जिससे कि हमारे जोड़ों में, घुटनों में और कमर में जो दर्द है उससे भी आराम मिलता है और इन सर्दियों में जो दर्द हो, होते हैं उससे भी राहत मिलेगी। तो इस तरह से आप लड्डू को, सारे लड्डू को बना के तैयार कर लें और इसे लंबे समय तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। बन के बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है और साथ ही हेल्दी भी होती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें, जिससे कि मैं और भी हेल्दी और टेस्टी वीडियो रेसिपी आपके साथ शेयर कर सकूँ। Thank you so much.